TRADING 360 में गाइज आपका फिर से स्वागत करता हूँ एक नए स्टॉक के साथ, SEACOAST SHIPPING SERVICES LIMITED। ये लॉजिस्टिक कंपनी है जो गुजरात बेस्ड कंपनी है और काफ़ी अच्छी कंपनी है। अभी हालाँकि एक छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है गाइज, बट ये आपको मल्टी बैगर रिटर्न्स दे सकती है। अभी काफ़ी दिन से जब से इसका रिजल्ट आया है, जब से ये अपर सर्किट में था इसका स्टॉक, एंड एक दिन करेक्शन के बाद में वापस ये अपर सर्किट पर अपर सर्किट इस पर चल रहा है। तो बात करें कि इसमें अभी एंट्री लेना सही है कि हाँ बिल्कुल इसमें एंट्री लेना सही है, क्योंकि इसका जो बावन वीक हाई है वो पच्चीस रुपये के आसपास है। तो हम बात करते हैं थोड़ा सा इसके फाइनेंशियल की। तो आप देखेंगे कि मार्केट कैप है 112 करोड़ का और 13 का इसका स्टॉक पी है, और कंपेयर करते हैं अगर इंडस्ट्री पी से तो वो 30 के आसपास है। तो उसके कंपैरिजन में ये काफ़ी अंडर वैल्यूड स्टॉक है, काफ़ी सही वैल्यूएशन पे मिल रहा है। और बुक वैल्यू की बात करें हम तो बुक वैल्यू है इसकी एक रुपया बयालीस पैसे और करंट प्राइस है अभी तीन रुपये के आसपास, तीन रुपये चौंतीस पैसे के आसपास, और पच्चीस रुपये का कम स्टॉक जो है हाई भी लगा चुका है। डेट की बात करें तो साढ़े बाईस करोड़ का कंपनी पर डेट है। तो एक इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि एक छोटा सा जैसे मार्केट कैप का ये स्टॉक है, कंपनी है, और आप देखेंगे R O E and R O C जो है दोनों ही इसके पॉजिटिव हैं। तो एक बहुत अच्छी बात है। तो हम ध्यान रखेंगे कि मार्केट कैप जो, जो डेट है कंपनी पे वो साढ़े बाईस करोड़ का है। तो आप देखेंगे कि इसका चार्ट भी देखेंगे कि कितनी बड़ी गिरावट हुई है इस स्टॉक में, कि एक, एक हाई लगाने के बाद और ये 200 डी एम ए से भी नीचे एंड 50 डी एम ए से भी काफ़ी नीचे जा चुका है। तो स्टॉक काफ़ी नीचे आ चुका है गाइस, काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे अभी मिल रहा है। और बात करें हम इसकी अभी सेल्स की, जो कंपनी ने अभी दर्ज की है अभी सेल्स, तो आप देखेंगे कि जून क्वार्टर में तिरपन करोड़ की सेल्स हुई है, जबकि मार्च क्वार्टर में 21 करोड़ की थी और वही जून क्वार्टर में 60 करोड़ के आसपास की थी। तो यहाँ पर और नेट प्रॉफिट की बात करें तो थ्री दशमलव जो बात करें हम नेट प्रॉफिट की तो गाइस तीन करोड़ के आसपास की जो नेट प्रॉफिट थी वो बढ़कर अभी तीन करोड़ एक लाख रुपए की हो चुकी है। और बात करें अगर इसके ईपीएस की तो ईपीएस भी ऑलमोस्ट लाइक सेम ही है। अगर हम बात करें ईपीएस की तो जो जून क्वार्टर में था पॉइंट जीरो नाइन, वो अभी भी पॉइंट जीरो नाइन है। बट कंपनी जो है जिस तरह से परफॉर्म कर रही है, जिस तरह से इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट अभी बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है गाइस, तो ये एक मेजर एक फैक्टर है जिस वजह से स्टॉक अभी काफ़ी ज़्यादा भाग रहा है अपसाइड की तरफ, क्योंकि ऑपरेटिंग प्रॉफिट इसका बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और काफ़ी, क्योंकि स्टॉक काफ़ी नीचे जा चुका है तो चांसेस है कि ये एक अच्छी रैली अभी जारी रखेगा ये स्टॉक। सो जैसा कि हमने ऊपर डिस्कस किया था कि कंपनी पर जो है वो 22 करोड़ के आसपास का डेट है, तो और कंपनी पर, कंपनी के पास जो रिजर्व्स हैं वो 14 करोड़ के आसपास का है और 23 करोड़ का जो है कंपनी पर अभी बोरोइंग है। तो 23 करोड़ के आसपास की बोरिंग है और 14 करोड़ के आसपास का कंपनी पर, आ, कंपनी के पास रिजर्व्स है। तो ये एक थोड़ा सा थोड़ा सा डेट ज़्यादा है कंपनी पर, तो कह सकते हैं हम जिस तरह से छोटे मार्केट कैप की कंपनी है। प्रमोटर्स की होल्डिंग एक अच्छी खासी होल्डिंग बनी हुई है प्रमोटर्स की, और आप एफ I I की भी एंट्री देखेंगे, एफ I S की भी अच्छी खासी होल्डिंग बनी हुई है एक दशमलव सात आठ परसेंट की, और पब्लिक की होल्डिंग है फोर्टी फाइव यानी पैंतालीस के आसपास की जो है पब्लिक की होल्डिंग है। सो, मेरे एंड से जैसा मैं कि देख रहा हूँ इसके जो नेट प्रॉफिट सॉरी इसका जो अगर मैं सेल्स एंड रेवेन्यू और ऑपरेटिंग प्रॉफिट का कंपैरिजन करूँगा इस, तो आप देखेंगे कि ये जो स्टॉक है इसने जहाँ 21 करोड़ का प्रॉफिट था सेल्स कंपनी का पिछले क्वार्टर में था, मार्च क्वार्टर में, वो भी बढ़कर एक तिरानवे करोड़ के आसपास हो चुका है, चार गुना से ज़्यादा हो चुका है जून के कंपैरिजन में भी ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट के आसपास इंक्रीमेंट आप देखेंगे देखेंगे इसके सेल्स एंड रिवेन्यू में। सो एक काफ़ी अच्छा रिजल्ट कंपनी ने पेश किया है, जिस तरह से छोटा सा स्टॉक है, छोटे से मार्केट कैप की कंपनी है, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है ये भी काफ़ी शानदार है इस स्टॉक की। और आप देखेंगे कि इंडस्ट्री पी की बात करें तो इंडस्ट्री पी भी आप देखेंगे कि इसका आ, अभी जो है वो वैल्यू सही वैल्यूएशन पे मिल रहा है, ओवरबोट वाली सिचुएशन नहीं है। सो सारे और छः महीने की बात करें तो नेगेटिव में रिटर्न दिए हैं स्टॉक ने, और तीन महीने से भी नेगेटिव में ही, बट अभी अपर सर्किट में चल रहा है स्टॉक और काफ़ी सही वैल्यूएशन पे मिल रहा है, क्योंकि पच्चीस रुपये का हाई लगाने के बाद अभी तीन रुपये पर स्टॉक मिल रहा है। तो काफ़ी हैवी बाइंग भी आ रही है, क्योंकि सेल्स एंड रेवेन्यू जो है काफ़ी अच्छा कंपनी ने दर्ज किया है अभी, और नेट प्रॉफिट हालांकि इसका सेम है, बट एक कंसिस्टेंसी बनाई हुई है स्टॉक ने। तो आप देखेंगे तीन करोड़ तीन करोड़ दस लाख से तीन करोड़ एक लाख के आसपास का है, बट अभी पिछले क्वार्टर में माइनस में था, नेगेटिव में था इसका ये क्वार्टर। तो यहाँ पर चांसेस हैं गाइस कि ये स्टॉक आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे सकता है। और अभी तक की जो इसकी देखेंगे कि आप इसकी जो सेल्स जो, जो ई पी एस जो था पॉइंट जीरो नाइन का, वो अभी भी पॉइंट जीरो नाइन है, जैसा मैं बाद में बाद में फिर से रिपीट कर रहा हूँ। और नेट प्रॉफिट जो था इसका जो जून क्वार्टर में था वो तीन दशमलव दस करोड़ का था, जो अभी भी तीन करोड़ एक करोड़ के आसपास का है। तो अभी तक का आप देखेंगे, कंपेयर करेंगे तो सारे इतने सारे क्वार्टर्स में से, पिछले सभी क्वार्टर्स में से कंपनी ने इसी दो क्वार्टर्स में काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स पेश किए हैं। तो चांसेस है कि एक अच्छा मूवमेंट दिखा सकता है। अगर अभी तीन रुपये पर ट्रेड करता है तो चांसेस है कि जैसे फिफ्टी डी में डी एम ए और two hundred D M A के काफ़ी नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है और रिजल्ट्स भी काफ़ी कंसिस्टेंसी बनी हुई है रिजल्ट्स में, तो चांसेस है कि ये आपको पाँच से छः रुपये या दस रुपये तक भी जाते हुए दिखाई दे सकता है स्टॉक। तो अभी साढ़े तीन पर ट्रेड कर रहा है और दस रुपये जाने में अभी इसका लगभग तीन गुना आपका पैसा हो जाएगा आपके पोर्टफोलियो का। तो अभी आप इसमें कुछ शेयर्स बाय कर सकते हैं क्योंकि छोटे मार्केट की आपकी कंपनी है तो आप हज़ार, दस हज़ार शेयर्स इसके लेके और आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए भी छोड़ सकते हैं और आपको अच्छा खासा रिटर्न ये स्टॉक दे सकता है। सो, मेरे एंड से बाय कॉल है गाइस एंड एक दो दिन के अंदर आप बीएसई पे आई थिंक बीएसई पे अवेलेबल है या नहीं है I am not sure but आप इसमें दोनों एनएसई या एनएसई पे आपको नहीं मिलता है तो बीएसई पे आप ट्राई कर सकते हैं। और जैसे ही आप इस स्टॉक में एंट्री लेंगे उसके बाद में फिर आपको आपको जैसे ही बीस या पच्चीस परसेंट का अगर प्रॉफिट होता है तो देन आप इसमें एग्जिट भी कर सकते हैं इस स्टॉक से। सो गाइज़ इसमें मेरे एंड से बाय कॉल है और आपको अच्छा रिटर्न दे सकता है शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक आपके पैसे डबल भी कर सकता है ये stock. So please buy this stock for multibagger returns and also consult with your financial advisor before you buy any any share recommended by this channel. So thank you so much guys and all the best.